हेलो दोस्तों, पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था C S C V L E insurance agent कैसे बन सकते हैं और रैप exam और V L E I N S exam में क्या अंतर है। इस वीडियो में आप सीखेंगे V L E I N S exam के लिए registration कैसे करेंगे, registration के बाद module कैसे कंप्लीट करेंगे, V L E I N S exam कैसे देंगे, exam में क्वेश्चंस क्या क्या आएंगे और उसके सही Answers क्या होंगे और आखिर में certificate कैसे डाउनलोड करेंगे। सबसे पहले आप गूगल में सर्च करेंगे csc insurance। आप इस लिंक पर विजिट करेंगे, आप csc insurance के होम पेज पर पहुंच जाएंगे। यहां आप मेन्यू सेक्शन में vle ins पर क्लिक करेंगे, उसके बाद registration पर क्लिक करेंगे। आपसे Digital seva connect का ऑथराइजेशन मांगा जाएगा। अगर आप लॉगिन नहीं हैं तो आईडी पासवर्ड डालकर पहले लॉगिन हो जाएंगे, फिर ऑथराइजेशन देने के लिए यस पर क्लिक करेंगे। आपके सामने vle registration page open हो जाएगा। यहाँ आपको पर्सनल डिटेल में कुछ डिटेल पहले से फिल मिलेगा, जैसे आपका CSC ID, आपका नाम, E-mail और मोबाइल नंबर। कुछ डिटेल आपको खुद फिल करना है, जैसे father's name, mother's name, date of birth, gender और caste. पर्सनल डिटेल में सभी डिटेल को सही तरीके से फिल करेंगे। यहाँ चूज़ फाइल पर क्लिक करके अपना पासपोर्ट साइज फ़ोटो अपलोड करेंगे। आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है वो सेलेक्ट करेंगे। एड्रेस सेक्शन में अपना एड्रेस सही तरीके से फिल करेंगे। डॉक्यूमेंट सेक्शन में आपको ID proof, Pan card copy और एजुकेशन प्रूफ अपलोड करना है। डॉक्यूमेंट का मैक्सिमम साइज 75 के बी होना चाहिए। आईडी प्रूफ में आप क्या अपलोड करना चाहते हैं वो सेलेक्ट करेंगे। आपने जो भी आईडी प्रूफ सेलेक्ट किया है उसका डॉक्यूमेंट नंबर और पैन नंबर यहाँ इंटर करेंगे। तीनों डॉक्यूमेंट अपलोड करने के बाद प्रोसीड टू पे पर क्लिक करेंगे। यहाँ अपने CSC ID का पासवर्ड डालकर वैलिडेट करेंगे। उसके बाद पिन डालकर पे 200 पर क्लिक करेंगे। 200 रुपीज़ आपके Digital seva वॉलेट से कट हो जाएगा और पेमेंट सक्सेसफुल होते ही आपके सामने डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। माई डिटेल पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपका पूरा डिटेल आ जाएगा। आप नीचे स्क्रॉल करके अपने डॉक्यूमेंट भी देख सकते हैं। module पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने टोटल 16 module आएगा। एक एक करके सभी module को कंप्लीट करना है। module कंप्लीट करने के लिए लॉन्च पर क्लिक करेंगे। आपके सामने module का पीडीएफ ओपन हो जाएगा। आप इसे अच्छी तरह से रीड करेंगे। अगर आप चाहे तो प्रिंट या डाउनलोड बटन पर क्लिक करके इसे प्रिंट या डाउनलोड करके भी रख सकते हैं। module कंप्लीट करने के बाद क्लोज कर देंगे। जैसे ही आप एक module क्लोज करेंगे, दूसरे module के सामने लॉन्च बटन इनेबल हो जाएगा। इसी तरह आप टोटल module को कंप्लीट करेंगे। टोटल module कंप्लीट करने के बाद आप जब चाहे exam दे सकते हैं। exam देने के लिए एग्जामिनेशन पर क्लिक करेंगे। आपके सामने exam से रिलेटेड कुछ इंस्ट्रक्शन आएगा, इसे अच्छी तरह से पढ़ेंगे। यहाँ टिक करके कंसेंट देंगे और स्टार्ट पर क्लिक करेंगे। आपसे एक बार फिर पूछा जाएगा, क्या आप श्योर हैं, आप exam देने के लिए तैयार हैं? अगर हाँ तो ओके पर क्लिक करेंगे, आपका exam स्टार्ट हो जाएगा।
क्वेश्चन आपका सेम रहेगा, तो आप वीडियो को पॉज कर करके ध्यान से देख लीजिए किसका क्या आंसर है, क्योंकि वीडियो यहाँ से थोड़ा फास्ट चलेगा ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो। सारे क्वेश्चन को सही तरीके से कंप्लीट करने के बाद फाइनल सबमिट पर क्लिक करेंगे। सबमिट करने के बाद रिजल्ट देखने के लिए रिजल्ट पर क्लिक करेंगे। आपने कितना परसेंट स्कोर किया है, आपके कितने आंसर सही हुए हैं, आपके मार्क्स कितने आए हैं, ये सभी आपके सामने डिस्प्ले हो जाएगा। आप देख सकते हैं मैंने 96% स्कोर किया है। मेरे 25 में से 24 क्वेश्चन के आंसर सही हुए हैं। हालांकि मैंने सभी आंसर सही टिक किए थे, लेकिन पता नहीं कहाँ मिस्टेक हो गया। खैर 96% बहुत ही अच्छा स्कोर है। तो आप हर एक क्वेश्चन के आंसर को सही तरीके से वीडियो को पॉज कर करके देखेंगे तो आप भी अच्छे स्कोर कर पाएंगे। अब आप certificate download करने के लिए certificate पर क्लिक करेंगे, आपका certificate ओपन हो जाएगा। नीचे जनरेट certificate पर क्लिक करेंगे, आपका insurance certificate download हो जाएगा। अब आप एक दो दिन बाद Digital seva पोर्टल में insurance सेक्शन में जाएंगे तो देखेंगे insurance पॉलिसीज़ एक्टिव हो जाएगा। आई होप ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव होगा। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो प्लीज़ वीडियो लाइक कर दीजिए और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए।